आपने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल आमेजन का नाम तो सुना होगा अगर हम प्रिथ्वी के बात करें तो आमेजन का जंगल हमारे प्रिथ्वी का हार्ट है मिन्स हमारे प्रिथ्वी का 20% ऑक्सीजन आमेजन के जंगल से ही प्रोडियूस होते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अनुक परताब सिंग आए जानते हैं आमेजन के जंगल के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स तो चलिए हम लोग चलते हैं आमेजन के जंगल के सहर में तो हमारी जर्निय स्टार्ट होती है ये हमारा भारत वर्स है इसके आगे अरेवियन सी है इसके बाद कुछ अफरिका के देश आ जाते हैं इसके बाद आ जाता है ओसियन और इसके बाद आ जाएगा ब्राजील और ये आप जो देख सकते हैं ये हिस्से को है आमेजन का जंगल तो चलिए इस जंगल को अब करीब से जानते हैं आमीजन का जंगल एक नहीं बलकि नौ देसों में फैला हुआ है इसका सबसे बड़ा भाग बराजील में साथ प्रतीसत पेरू में तेरा प्रतीसत कोलम्बिया में दस प्रतीसत इसके बाद और भी पांच देशों में फैला हुआ है क्या आपको पता है आमेजन के जंगल में लगभग चार अरव से भी ज़्यादा ब्रिक्ष है और यहाँ पेड इतने बड़े और घने है कि यहाँ की जमीन धूप के लिए भी तरज जाती है में से सुर्य का किरन धरती तक पहुच ही नहीं पाती यहाँ के पेड इतने ज़्यादा घने है विस्व का 62% रेन फॉरेस्ट का हिस्सा अकेले आमेजन के जंगलों से ही आता है क्या आपको पता है आमेजन का जंगल का कुल छेतरफल लगभग 5.5 मिलियन स्कॉयर किलो मीटर है जो कि हमारे भारत देश के कुल छेतरफल से भी ज़्यादा है आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा जंगल है आमेजन का जंगल जो पूरे पृतिवी का लगभग 4% हिस्सा में फैला हुआ है पर क्या आपको पता है आमेजन नदी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नदी है अगर पानी के स्टोरेज की बात करे तो आमेजन दुनिया का सबसे बड़ा नदी है क्या आपको पता है दुनिया का 20% रिवर आमेजन की नदी में जाकर मिलती है और बारिस के दिनों में जब ये नदी में पूरा पानिय स्टोरिज हो जाता है तो कहीं कहीं नदी की चोड़ाई इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि नदी की इस छोर से उस छोर का पता ही नहीं चलता है लगता है कि हम कोई ओसियन देख रहे हैं जिसका छोर पता ही नहीं चलता क्या आपको पता है कि आमेजन के जंगल में लगभग 17,000 से भी जादा केवल पेड़ के परजाती पाए जाते हैं क्या आपको पता है यहां पर तीस हजार से भी जादा केवल कीड़े के परजाती पाए जाते हैं क्या आपको पता है आमेजन के नदी में पांच हजार से भी जादा मचली के परजाती पाए जाती है और आपको यह बात जानकर आश्चर होगा कि इस जंगल में 3000 से भी ज़्यादा केवल स्पाइडर की प्रजाती पाई जाती है अब हम बात करते हैं आमेजन के जंगल में पाई जाने वाले कुछ खतरनाक जिवजनतूं की नमबर फस्ट बुलेट एंट एक ऐसी चीटी है जो बहुत ही छोटी होती है लेकिन आपने तो चीटी बहुत सारे देखे होंगे इसका डंग बहुत खतरनाक होता है इस चीटी का काटना गोली के लगने के समान होता है इसलिए सायद इसे बुलिट एंट कहा जाता है इसे काट लेने से बहुत तेज बुखार भी आ जाता है ये आमेजन के जेंगल में बहुत ही मातरा में पाया जाता है सेकंड, क्या आमेजन के जेंगल में लगभग 120 प्रकार के जहरी ले मेढख भी पाया जाते है चटक सुनारी रंग के ये मेढख देखने में तो बहुत ही आकर्सक लगता है लेकिन एक मेढख में लगभग 10 लोगों को मारने लाइक जहर पाया जाता है यह कई कलर में पाया जाता है और यह बारीसों के दिलों में सबसे ज़्यादा दिखाई देती है अस्थानी लोग यह टूरिस्ट यहाँ जब घुमने जाते हैं तो यहाँ इस मेढ़क को देखते ही बहुत दूर हो जाते हैं क्योंकि यह मेड़क बहुत ही ज़्यादा जहरीला होता है थर्ड एनाकॉंडा एनाकॉंडा सांप आपने हॉलिवोड मूवी में बहुत बार देखा होगा जिसमें एक ही जगा कई बड़े बड़े सांप जंगलों में घुमते रहते हैं और इंसानों को डारेक्ट निगल जाते हैं लेकिन रियालिटी में आमेजन के जंगल में इतना बड़ा एनाकॉंडा नहीं पाया जाता है आमेजन के जंगल में एनाकॉंडा सांप पाया जाता है लेकिन उसकी लंबाई लगवक 30 से 40 फिट तक ही होती है इस्तियाधिक नहीं जिसका जहर तो नहीं होता लेकिन बहुत ही खतरनाक होता है ये छोटे बड़े जानवरों को निगल के ही खा लेता है और ये एक बार कोई जानवर को निगल कर खा ले तो लगभग महीनों भर ये बिन खाए रह सकता है और ये जादा तर दलदली और पानी वाले स्थान में पाया जाता है फोर्थ क्या आपको पता है आमेजन के जंगल में एक ऐसी नदी है जिसका टेमपरेचर लगभग 110 सेंटी ग्रेट है जिसमें कहीं कहीं पानी उबावता हुआ भी दिखाई देता है यहां का पानी बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है यहां की कुछ जनजाती लोगों की निवासी की मौत हो जाती है तो ये लोग जलाए या दफनाने की बजाए इसे नदी में ही डाल देते हैं कुछ जनजातियों को मानना है कि इस नदी को स्वर्ग का द्वार भी कहा जाता है 5. आमेजन के जंगल में सबसे खतरनाग जानवर खूनी जगुआर को माना जाता है या एक परकार का तेंदुआ के प्रजाती का जानवर है जो बहुत ही फुर्तिला होता है इनसानों से दूर रहता है और यह जानवरों को ज़्यादा सिकार करता है 6. क्या आपको पता है आमेजन के जंगलों में एक इगल पाया जाता है जो बहुत ही खतरनाग होता है इसके साइज बहुत ही बड़ा होता है और इसका केवल पंक ही कि जो लंबाई यह तीन फिट से भी जादा होती है इसका वजन पांच से छे किलो तक होता है और यह अपने वजन से दूना वजन अपने पंजों में पकड़ कर उड़ सकता है जिसके कारण इसका फैबरेट सिकार बंदर को माना जाता है बहुत ही कतरनाक होता है दोस्तों तो कैसा लगा आपको यह आमजन का जंगल कॉमेंट करके जरूर बताईएगा साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे साथ ही बिल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर आने वाला कोई भी वीडियो आप मिसना करे तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम थैंक यू